अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूवर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है Thyroid Peroxidase Antibody test। इस टेस्ट को anti tpo test भी कहा जाता है। वीडियो अगर आपको किसी भी जगह पर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना topic thyroid peroxidase antibody test। Dear viewers, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि Thyroid Peroxidase है क्या। Thyroid Peroxidase को थायरो पेरोक्सीडेज भी कहा जाता है और इसे आयोडाइड पेरोक्सीडेज भी कहा जाता है। Thyroid Peroxidase दरअसल में एक एंजाइम है और ये एंजाइम मौजूद होता है हमारे thyroid gland में। अगर हम बात करें कि इस Thyroid Peroxidase enzyme का क्या काम होता है, ये हमारे जिस्म में क्या काम करता है, तो ये एंजाइम हमारे thyroid gland में बनाता है कुछ इंपॉर्टेंट हार्मोन्स जिनके नाम है T3 यानी ट्राई आयोडोथायरोनिन और T4 यानी कि थायरोक्सिन। तो इन दो हार्मोन्स के बनाने में ये एंजाइम बहुत अहमियत का हामिल होता है। अभी हम बात करेंगे कि Thyroid Peroxidase Antibody क्या चीज़ है। तो दरअसल में Thyroid Peroxidase antibodies जो हैं तो ये ऑटो एंटीबॉडीज़ कहलाती हैं जो हमारा जिस्म गलती से बनाना शुरू कर देता है Thyroid Peroxidase enzyme के ख़िलाफ़। और जब ये एंटीबॉडीज़ बन जाती हैं इस एंजाइम के ख़िलाफ़ तो ये हमारे थायराइड टिश्यू को भी अटैक शुरू कर देती हैं, उस पर हमला आवर हो जाती हैं, जिसके नतीजे में जो thyroid gland होता है वो फिर काम नहीं करता और फिर ये हार्मोन्स जो T3 और T4 हैं तो ये फिर ठीक तरह से नहीं बनते। अभी हम बात करेंगे कि Thyroid Peroxidase Antibody की तशख़ीसी अहमियत क्या है, लेबॉर्ट्रीज़ में यह टेस्ट क्यों इतना अहम है। तो इस टेस्ट की मदद से हम बहुत आसानी से तशख़ीस कर सकते हैं थायराइड डिसऑर्डर्स के बारे में और वो डिसऑर्डर्स जो कि ऑटो इम्यून सिस्टम की वजह से हो जाते हैं, यानी हमारे ही जिस्म का इम्यून सिस्टम हमारे ही थायराइड के ख़िलाफ़ हो जाता है, उसे अटैक करना शुरू कर देता है और कुछ ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स होती हैं thyroid gland के रिलेटेड तो वो जिस्म में बनना शुरू हो जाती हैं। तो उसकी तशख़ीस के लिए ये टेस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अभी हम बात करेंगे कि खून में Thyroid Peroxidase Antibody का नॉर्मल लेवल क्या होता है। तो इसका नॉर्मल लेवल जो खून में होता है वो होता है less than 16 international unit पर ml। और अगर ये 16 इंटरनेशनल यूनिट पर ml से बढ़ेगा, इंक्रीज होगा खून में, तो हम कह सकेंगे कि हमारे thyroid gland के ख़िलाफ़ ये एंटीबॉडी बन चुकी है जो कि thyroid peroxidase के खिलाफ होती है। अभी हम बात करेंगे कि thyroid peroxidase antibody test के लिए खून का नमूना किस बोतल में लिया जाता है। तो तीन से पाँच एम एल खून का नमूना लिया जाता है, रेड टॉप ट्यूब में सेंट्रीफ्यूज किया जाता है, सीरम को निकाला जाता है और फिर एडवांस मशीनरीज पर इस टेस्ट को रन किया जाता है और जाना जाता है कि इस एंटीबॉडी का लेवल खून में कितना है। अभी हम बात करेंगे कि वो कौन सी मेडिकल कंडीशंस हैं जिसमें thyroid peroxidase antibody test जो है ये पॉजिटिव आता है। तो पहले नंबर पर है ग्रेविस डिजीज, और ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें जो मरीज की आंखें होती हैं तो वो बाहर की तरफ निकल आती हैं, बल्जिंग आइज हो जाता है इसमें। दूसरे नंबर पर है हाशिमोतोस डिजीज, इसमें भी जो thyroid peroxidase antibody test है ये पॉजिटिव आता है। और तीसरे नंबर पर है नॉन टॉक्सिक गॉइटर, तो इसमें भी इस एंटीबॉडी का लेवल खून में बुलंद हो जाता है। तो ये तीनों कंडीशंस जो हैं ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स हैं जो कि thyroid gland के साथ रिलेटेड हैं। तो इन कंडीशंस में जो thyroid peroxidase antibody है तो इसका लेवल खून में बुलंद हो जाता है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोग को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।